सबको नमशकार दिल्ली के अपने दो करोड़ लोगों ने मिलके अपने मेहनत से, सावधानी से करोना के उपर हम सब लोगों ने मिलके काफी काबू पालिया है लेकिन अभी अपने को निश्चिंत नहीं हो ना सारी सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क, यह सब हम अपनी अतियात बरते रहेंगे क्योंकि करोना कभी भी भढ़ सकता है लेकिन अपने सामने अब एक बड़ी चुनौती है कि किस तरह से अर्थ व्यवस्था को पट्री पे लाया जाए लोगों की दुकाने बंद हो गई है, धंदे बंद हो गई है, इंडस्ट्री बंद हो गई है लोगों को काफी तकलीफ का सामना करना पड़ रहा है ऐसे में अब दिल्ली के लोगों ने बड़ी बड़ी चुनौतियों को स्विकार किया और उनको चैलेंज को स्विकार करके जीता है तो मैं समझता हूं कि हम सब लोग मिलके इस अर्थ व्यवस्था की चुनौती को भी हम लोग जीतेंगे आज एक कैबिनेट मीटिंग अभी थोड़ी देर पहले हुई थी हमारी उसमें एक महत्वपून निर्ने लिया गया है जो मैं समझता हूं कि दिल्ली की अर्थ व्यवस्था को आगे ले जाने में महत्वपून कदम होगा दिल्ली में डीजल के दाम काफी ज्यादा थे अभी तक दिल्ली में डीजल अभी 82 रुपए कल का जो दिल्ली में डीजल का रेट है वो 82 रुपए था आज दिल्ली की कैबिनेट ने निरने लिया है कि दिल्ली में डीजल के उपर और डीजल के उपर वैट के रेट 30 प्रतिशत से घटाके 16.75 परसेंट कर दिये जाएंगे तो काफी बड़ी रिडक्शन की जा रही है इस से दिल्ली में डीजल के दाम आठ रुपए 36 पैसे प्रतिश लीटर कम हो जाएंगे तो जो डीजल कल 82 रुपए का मिल रहा था वो डीजल अब 73 रुपए 64 पैसे का मिलेगा बहुत सारे इंडस्ट्रीज से बहुत सारे व्यपारियों से लोगों से ये डिमांड आ रही थी कि डीजल के ज्यादा रेट की वज़े से सब को तकलीफ हो रही है लोगों के बजट पे असर पड़ रहा है व्यपारियों को तकलीफ है इंडस्ट्री को तकलीफ है मैं समझता हूँ कि इस निरने से दिली की अर्थ विवस्था को एक फुष देने में बहुत बड़ी मदद मिलेगी पिछले एक हफते से हम लोग दिली की अर्थ विवस्था को बढ़ाने के लिए कई सारे कदम उठा रहे हैं जैसे सोंवार को मैंने ऐलान किया था कि रीडी पट्री वालों को काफी तकलीफ हो रही है जिनके काम करने वाले लोग कोरोना के दुरान फैक्टरी बंद होने से दुकान बंद होने से अपने अपने गाउं चले गए और अभी लोट के नहीं आए दीरे दीरे आ रहे हैं लोग तो उनको काम करने वालों की कमी हो रही है ऐसे बहुत सारे लोग है जो काम करना चाहते हैं लेकिन उन्हें पता ने कि हम कहां जाएं नौकरी मांगने के लिए इन सब लोगों को मिलाने के लिए जो काम देना चाहते हैं और जो काम लेना चाहते हैं उनको मिलाने के लिए अभी हमने दो-तीन दिन पहले जॉब्स पोर्टल शुरू किया था उसमें इतना जबरदस्त रिस्पॉंस आ रहा है और मुझे बड़ी खुशी है मैंने तो सोचा भी नहीं था अभी जॉब्स पोर्टल एनॉंस के हुए तीन-चार दिन ही हुए हैं लगबग साथ हजार पां पचासी नौकरियां इसमें एड़टाइज की गई हैं दो-लाख-चार-थाजार-साथ-सुपचासी नौकरियां इसमें आई हैं अभी तक और तीन-लाख-बाइस-जार-आठसो-पैंसेट लोगों ने नौकरी के लिए अपलाई किया है तो जैसे मैं कल एक टी-वी चैनल प इसमें फैक्टरी शुरूर नहीं कर पा रहा था लेकिन जब से जॉब्स पोर्टल आया है बोला उसमें मैंने इसको डाला कि मिर को 35 मिचे और बोला मिर को 190 से ज्यादा लोगों के कॉल आ चुके हैं कि वो काम करने के लिए तयार हैं मुझे लगता इस कदम से अपनी अर्थ वबस्था को फिर से एक बर पट्री पे लाते हैं मैं सभी दुकान वालों से अपील करता हूं व्यापारियों से अपील करता हूं कि अपनी अपनी दुकाने खोलें और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन करके रखें और मास्क पहन के रखें लेकिन अब अपना काम काज हम सब सब्सक्राइब लोग शुरू करते हैं इंडस्ट्री वाले इंडस्ट्री को लें और आने वाले दिनों के अंदर मैं इंडस्ट्री के लोगों से व्यापारियों से बड़ी संख्या में मिलने जा रहा हूं जूम कॉल के जरीए वीडियो कांफरेंसिंग के जरीए ताकि उनसे अगर उनकी और भी कोई समस्या होगा